आइए आगे देखते हैं। total fixed cost, नाम से ही पता चल रहा है फिक्स्ड, आप चेंज नहीं कर सकते हैं। Is the total cost incurred on fixed factor. Fixed factors में क्या क्या आते हैं? लैंड, बिल्डिंग, प्लांट, मशीनरी, ये सब में। It does not change with change in output. Output के साथ इसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं, लेकिन वेरिएबल को आप आउटपुट के साथ चेंज कर सकते हैं। अब आइए जो पिछले क्लास में हमने बताया था, TFC का मतलब क्या हुआ? total fixed cost curve आ गया। यहां था total fixed cost curve आ गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Total fixed cost curve MCQ में आएगा, सारे एमसीक्यू में आएंगे, उसी को हम लिखवा रहे हैं। इसमें ये सारे एक्चुअल में अगर देखा जाए तो ये सारे पॉइंट्स हैं, ये सारे पॉइंट्स को जानना जरूरी है कॉस्ट के अंदर। अब बोलता है TFC curve कैसा होता है? स्ट्रेट होता है, parallel to at the highest, ठीक है। अभी तक इसके पीछे हम पढ़ाए थे आप लोगों को कि इकोनॉमिक कॉस्ट के अंदर मनी कॉस्ट आता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, दूसरा इंप्लिसिट और नॉर्मल प्रॉफिट। यहां पर देखेंगे ये जो मनी कॉस्ट होता है, जिसका एक नाम और भी आ गया, क्या? Accounting cost. ये दोनों को हम लोग क्या बोल सकते हैं, ठीक है। तो अभी देखेंगे TFC curve तक आ गए हम लोग, कुछ और curve है उसको भी हम लोग करने के बाद एमसीक्यू में सीधा चलेंगे। ये सारे एमसीक्यू ही हैं, इसको पढ़ने से एमसीक्यू आपका आसान हो जाएगा करना। अब एक एक करके देखिए। TVC, total variable cost curve. Total variable cost अभी आपने देखा था, उसका curve कैसा होता है बोलिए? Concave downward up to some level of output, इसके बाद फिर अपवर्ड में चला जाता है। TC total Total cost. Total cost increases at a decreasing rate first, increase करता है बट घटते हुए, then at an increasing rate, फिर बढ़ता हुआ। total cost के अंदर अभी आपने देखा था क्या होता है, total fixed cost और total variable cost. घटता हुआ क्यों, समझिए। यहां पर बोलता है ना increased at a decreasing rate first. जब अगर मान लीजिए total fixed cost 100 रुपया है और एक यूनिट बनाने में अगर 10 रुपया लग रहा है तो 110 हुआ एक यूनिट का। लेकिन जब दो यूनिट बनाएंगे तो ये तो 100 रुपया ही रहेगा और ये 20 हो जाएगा तो 120। वही बात बोल रहा है, इंक्रीज हो रहा है at a decreasing rate at first, पहले धीरे धीरे और फिर क्या हो जाता है, increase. AFC average fix cost is the per unit cost of the fixed factor, यानी फिक्स एक्सपेंसेस को एवरेज में हम लोग करने के लिए क्या करते हैं, टोटल फिक्स को डिवाइड बाय क्वांटिटी करते हैं, जो भी बताए थे। लेकिन इसके curve कैसे होते हैं, देखिए इसका curve कैसा होता है, downward continuously from left to right. MCQ में ये सारे आएंगे। अब देखिए एवीसी average fixed cost अभी आप निकाले थे, total fixed cost को डिवाइड बाय क्वांटिटी से करते हैं तो निकल जाता है। लेकिन इसके curve कैसे होते हैं, यू शेप होते हैं। क्यों होते हैं यू शेप? ठीक है, तो इस तरह से हम लोग जितने curve के बारे में, total cost के बारे में डिस्कस किए थे पिछले क्लास में न्यूमेरिकल, उसी का अब आ रहा है कि उसका अगर curve होगा तो कैसा होगा। ये सब पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं, लेकिन curve कैसा होगा वो आप यहां पर देख रहे हो। अब आइए एक एक करके देखते हैं। एटीसी एवरेज total cost या एवरेज कॉस्ट कैसे निकलता है, is the per unit cost. जितने भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन हम लोगों ने यूज किया प्रोडक्शन में, सभी को जोड़ेंगे, क्वांटिटी से कर देंगे तो पर यूनिट कॉस्ट आ जाएगा, उसी को हम लोग एवरेज कॉस्ट या एवरेज total cost बोलते हैं। अब ये इसका curve कैसा होता है, वर्टिकल, लेकिन समेशन दोनों का जोड़ होता है, किसका, एबीसी और एएफसी curve का। और इसका शेप क्या होता है, marginal cost, one additional unit production करने में जो खर्च आता है उसको marginal cost बोलते हैं। इसका curve कैसा होता है, किस लिए होता है ये यू शेप, ठीक है।
कॉस्ट के अंदर इतने पॉइंट्स हैं जिसको देखने के बाद इसमें दो तरह का एमसीक्यू आता है। न्यूमेरिकल आपका पहले ही हो चुका है और आज जो न्यूमेरिकल नहीं है उसके बारे में हम लोग आज डिस्कस कर रहे हैं। रिलेशनशिप जो एसी और एमसी का होता है, AC means MC marginal cost. When MC less than तो क्या होगा, ग्रेटर देन होने से, और इक्वल होगा तो ये इससे एमसीक्यू आपका आएगा। Long run and short run इसमें थोड़ा सा घुसा दिया है, long run and short run भी थोड़ा सा लिया है। अब लॉन्ग रन किसको बोलते हैं, तो हम लोग सब कुछ जानते हैं जी कि लॉन्ग रन में कोई भी जो प्रोडक्शन करते हैं, लॉन्ग रन में आप फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट सभी को एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म में आप फिक्स को नहीं कर सकते हैं, वेरिएबल तो आप वेरी कर ही सकते हैं। तो यहां पर बोल रहा है लॉन्ग रन में cost is the least cost of producing each level of output when all factor production are variable। मतलब लॉन्ग रन में आप जितने भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है उसको वेरिएबल कर सकते हैं। और इसका curve कैसा होता है, इनवेलप होता है। LAC long run average cost generally किस शेप में होता है, क्यों, economic of scale. LMC long run marginal cost is the same relationship with LAC as is the case in the short run में जैसा LAC होता है वैसे ही LMC होता है। तो ये सारे अभी आपने देखा। अब इससे रिलेटेड आप थोड़ा ABCD चार हम लोग लिखेंगे नहीं, हम लोग वहां पर एक में चार लिख देंगे, दूसरे में क्या करेंगे थोड़ा लाइन खींच देंगे और 8 10 उसको देख लीजिए किस तरह के आते हैं उसको देख लीजिए। देखेंगे जितने पॉइंट्स cost analysis में मैंने लिखवा दिया, अगर आप उसको पढ़ते हैं तो उससे रिलेटेड एमसीक्यू आप आराम से कर पाएंगे, क्योंकि वो मेन पॉइंट्स था। और उसके पहले जो वो एक टेबल बनाए थे वो मेन टेबल था। कैसा आता है एमसीक्यू, तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट is ABCD दे दिया है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट अभी हम लोग तुरंत देखे थे ना, वो डायरेक्ट है ना अकाउंटिंग कॉस्ट है ना total cost है। अपॉर्चुनिटी मतलब एक को जो फोरगोन किए थे उसी के लिए D number. As output increases, output अगर इंक्रीज करेगा तो एवरेज फिक्स कॉस्ट क्या करेगा, तो अभी हम तुरंत लिखवाए थे आपको, देखिए Average fixed cost curve is, अभी लिखे थे, U shape average cost value is based on, ये बराबर ही इसी के चलते होता है, तो वहां पर एबीसीडी दिया रहेगा, जैसे यहां पर देखिए एबीसीडी दिया हुआ है। When shape of average cost curve is upward, marginal cost यहां पर 4 दिया हुआ है, क्या होगा, मस्ट बी। तो इस तरह से अगर एमसीक्यू करना चाहते हैं तो मैंने जो आपको इंपॉर्टेंट बात को लिखा दी, अगर उसको करते हैं तो आपका कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है।